Hello friends, welcome to crazy GK trick. और हमारी उत्तर प्रदेश जीके की इस सीरीज में हम उत्तर प्रदेश की ज्योग्राफी या फिर उत्तर प्रदेश के भूगोल को स्टडी कर रहे थे। और उत्तर प्रदेश की भूगोल के अंतर्गत आज का हमारा टॉपिक रहेगा उत्तर प्रदेश के ऊर्जा संसाधन या फिर यहाँ के Energy Resources. तो इस टॉपिक को आज हम डिटेल में चर्चा करेंगे। इसके अलावा जो भी दोस्तों ये हमारे वीडियो लेक्चर रहेंगे वो आपके उत्तर प्रदेश के जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आगे चलने से पहले, टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट दे दूं। यदि आपको इस टॉपिक की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Crazy gktrick के एप्लीकेशन से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा एप्लीकेशन पर आपको डिफरेंट टाइप के कोर्सेज भी मिल जाएंगे, तो इन कोर्सेज को आप वहां से अवेल कर सकते हैं। चलिए, तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा उत्तर प्रदेश के ऊर्जा संसाधन या फिर Energy Resources of Uttar Pradesh. तो पहले हम इसकी पूरी थ्योरी डिस्कस करेंगे और थ्योरी के बाद लास्ट में एक हमारा महत्वपूर्ण एमसीक्यूज का सेक्शन रहेगा। तो चलिए दोस्तों, हम समझते हैं ऊर्जा संसाधन या फिर Energy Resources आखिर होते क्या हैं। तो ऐसे संसाधन जिसका उपयोग करके हम ऊर्जा को उत्पन्न करते हैं ऊर्जा संसाधन कहलाते हैं। एग्जाम्पल के लिए कोयला और पेट्रोलियम, ये क्या है, ऊर्जा संसाधन होते हैं ना। कैसे हैं ऊर्जा संसाधन? देखिए, जैसे कोयला है तो इसका प्रयोग हम थर्मल पावर प्लांट में बिजली उत्पन्न करने के लिए करते हैं, तो ये एक प्रकार का ऊर्जा संसाधन है, इससे हम ऊर्जा प्रोड्यूस कर रहे हैं। इसके अलावा पेट्रोलियम से भी हम ऊर्जा प्रोड्यूस करते हैं। किसी भी देश या फिर प्रदेश के सर्वांगीण विकास की ऊर्जा की उपलब्धता पर निर्भर करता है ना। तो देखिए, कोई देश हो या फिर कोई प्रदेश हो, उसका विकास काफ़ी ज़्यादा डिपेंड किस पर करता है, वहाँ पर ऊर्जा के संसाधन कितने हैं या फिर एनर्जी के रिसोर्सेज कितने हैं। अब हम बात करते हैं ऊर्जा संसाधन के प्रमुख स्रोत कौन कौन से हैं। तो एक होते हैं अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत और एक होते हैं नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत। तो इनको हम एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले समझते हैं अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत। तो ये जो ऊर्जा संसाधन है ये सीमित मात्रा में, इसके अलावा इसका अर्थ है कि ये एक बार उपभोग कर लिए जाने के बाद ये समाप्त हो जाएंगे। मतलब ये जो ऐसे ऊर्जा स्रोत हैं जो कभी ना कभी समाप्त हो जाएंगे। जैसे कोयला, कोयला भी हम बहुत तेजी से यूज़ कर रहे हैं। एक समय ऐसा है कि कोयले की मात्रा बहुत कम हो जाएंगी या फिर एक टाइम के बाद ये समाप्त हो जाएंगे। विश्व भर में इस आधार पर ये लगभग नब्बे प्रतिशत ऊर्जा उपभोग के लिए प्रदान करते हैं। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस विश्व में किसी ऊर्जा स्रोत का है तो वो है अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत। ये लगभग विश्व को नब्बे प्रतिशत ऊर्जा देते हैं ना। कौन कौन से आते हैं इसके अंतर्गत? कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, गैस और परमाणु ईंधन। देखिए, जैसे कोयला सबसे ज़्यादा यदि बिजली बनाने की बात की जाए विश्व में या फिर देश में, तो कोयले से ही बिजली बनती है थर्मल पावर प्लांट में, है ना। इसके अलावा पेट्रोलियम आपको पता ही है कितना ज़्यादा यूज़ होता है, प्राकृतिक गैस और परमाणु ईंधन। तो अनवीकरणीय जो ऊर्जा के स्रोत हैं इनका इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा है। इसके अलावा नवीकरणीय के अंतर्गत क्या आते हैं, ये ऐसे ऊर्जा स्रोत हैं जो कि प्राकृतिक स्रोतों पर निर्भर है ना। तो जो प्राकृतिक स्रोतों से जो हम ऊर्जा प्रोड्यूस करते हैं उसे हम नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत के अंतर्गत रखते हैं। जैसे जल, जल का प्रयोग करके हम विद्युत बनाते हैं, जो सनलाइट है उसका प्रयोग करके हम सौर ऊर्जा बनाते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट इसमें है, यह कभी भी समाप्त नहीं हो सकते और लगातार इसमें नवीनीकृत किया जा सकता है ना। ये ऐसे ऊर्जा स्रोत होता है जिनकी समाप्ति कभी नहीं होगी। जैसे कि सन है तो ये सन कभी खत्म नहीं होने वाला, हमें सौर ऊर्जा लगातार मिलती रहेगी। जल है तो ये जल भी हमें लगातार मिलता रहेगा और इससे हम बिजली बनाते रहेंगे। इसके अलावा पवन है तो पवन ऊर्जा के थ्रू भी हम बिजली बनाते हैं। भूतापीय ऊर्जा है, बायोमास है, बायोगैस है। तो ये जो नवीकरणीय ऊर्जा है ये ऐसे सोर्स होते हैं जो कि कभी समाप्त नहीं होने वाले और इससे हम लगातार उपभोग करते रहेंगे। चलिए आगे हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश के ऊर्जा संसाधन। तो उत्तर प्रदेश में अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ में राज्य विद्युत परिषद का गठन किया गया था। तो ये थोड़ा आपको डेट याद रखनी है। विद्युत सुधार अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे प्रदेश में 2000 में लागू किया गया। इस कानून के अनुसार उत्तर प्रदेश में राज्य विद्युत परिषद की समस्त संपत्तियों, अधिकारों, दायित्वों और कार्मिकों को तीन निगमों में स्थानांतरित किया गया। ठीक है, तो देखिए विद्युत सुधार अधिनियम आया था 2000 में उत्तर प्रदेश का। ठीक है, इसके अंतर्गत क्या किया गया, जो राज्य विद्युत परिषद था है ना, इसके जो दायित्व थे, अधिकार थे, ये सारी चीज़ों को तीन निगमों में स्थानांतरित किया गया। अब हम उन तीन निगमों को अभी डिस्कस करेंगे। तो देखिए कौन कौन से निगम है। पहला है उत्तर प्रदेश विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड, है ना, इसका काम क्या है। ठीक है, तो जो भी तापीय विद्युत केंद्र होते हैं या फिर उससे उत्पादन होता है तो उसका उत्पादन का जिम्मा इसके पास है। इसके अलावा दूसरा है उत्तर प्रदेश जल विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड। इसका काम क्या है, जल विद्युत के उत्पादन के लिए ये, जिससे भी हम जल से जहाँ पर भी विद्युत बनाते हैं तो उसके लिए ये निगम बनाया गया है। इसके अलावा एक है Uttar Pradesh power corporation limited, तो इसका काम क्या है, वितरण एवं विद्युत प्रदाय का कार्य करना, जो भी वितरण होता है विद्युत का उसका कार्य करना। तो ये तीन निगम बनाए गए हैं और तीनों के ये अलग अलग काम सौंपे गए हैं। उत्तर प्रदेश में विद्युत उत्पादन केंद्र कौन कौन से हैं, तो ताप विद्युत केंद्र होते हैं, एक जल विद्युत केंद्र होते हैं और एक नाभिकीय विद्युत केंद्र होते हैं। तो उत्तर प्रदेश में भी मुख्यतः इन तीनों से ही विद्युत का उत्पादन किया जाता है और खासतौर पर ताप विद्युत केंद्रों से यहाँ पर विद्युत का उत्पादन किया जाता है। चलिए आगे हम एक एक करके डिस्कस करेंगे इनको। तो प्रदेश के प्रमुख ताप विद्युत केंद्र को हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। पहला है हरदुआगंज ताप विद्युत केंद्र। तो इसकी स्थापना कब हुई थी, 1942 में हुई थी। सबसे पुराना या फिर सबसे प्राचीन उत्तर प्रदेश का ये ताप विद्युत केंद्र है। जिला कहाँ पर है, तो ये अलीगढ़ में पड़ता है, आप मैप में देख सकते हैं। इसके अलावा इसकी क्षमता कितनी है, तो 220 मेगावाट इसकी क्षमता है। रूस के सहयोग से 1968 में इसका पुनरुद्धार किया गया है ना। तो देखिए इसकी स्थापना तो 1942 में हो गई हो गई थी, लेकिन 1968 में रूस की सहायता से इसका पुनरुद्धार किया गया या फिर इसका रिस्टोरेशन किया गया। 2012 में है ना 250 मेगावाट की दो यूनिट हरदुआगंज विस्तार वन के नाम से परियोजना शुरू की गई और इसका उत्पादन यहाँ पर बिजली का स्टार्ट किया गया। इसके अलावा 660 मेगावाट की हरदुआगंज विस्तार टू परियोजना के नाम से 2018-19 से यहाँ पर उत्पादन हो रहा है। तो ये दो पॉइंट भी आपको याद रखने हैं। कुछ यहाँ पे मैंने इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर किए हैं। यह प्रदेश का सबसे पुराना ताप विद्युत केंद्र है। तो अभी मैंने आपको बताया कि 1942 में इसकी स्थापना हुई थी, इसलिए यह प्रदेश का सबसे पुराना ताप विद्युत केंद्र है। तापीय ऊर्जा के प्रमुख उत्पादक राज्यों में महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और गुजरात है ना। जो हम थर्मल पावर प्लांट से या फिर कोयले के थ्रू बिजली बनाते हैं तो उसमें महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और गुजरात प्रमुख राज्य हैं। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है।
अगला है परीक्षा ताप विद्युत केंद्र, है ना, तो झांसी में है ये, पहले भी हमने पढ़ा है परीक्षा नामक स्थान कहाँ पर है, झांसी में। तो झांसी जनपद के परीक्षा नामक स्थान पर ये स्थित है। मैप में आप लोकेशन देख लीजिए झांसी की। क्षमता कितनी है, तो 640 मेगावाट यहाँ पर विद्युत उत्पादन होता है। इसके अलावा 500 मेगावाट की विस्तार परियोजना की पहली इकाई 2012 से भी यहाँ पर शुरू हो चुकी है, तो यह पॉइंट भी आपको याद रखना है। चलिए आगे बात करते हैं ओबरा ताप विद्युत केंद्र। तो इसकी स्थापना 1971 में पूर्व सोवियत संघ या फिर जिसे हम यूएसएसआर भी बोलते हैं उसकी सहायता से हुई थी। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है कि एग्जाम में ऐसा भी पूछ लिया जाता है कि ओबरा ताप विद्युत केंद्र है, इसकी सहायता किस देश की सहायता से हुई थी, तो पूर्व सोवियत संघ की सहायता से इसकी स्थापना हुई थी। कब? 1971 में। अगला पॉइंट है सोनभद्र जनपद में यह स्थित है ना, तो इसकी लोकेशन कहाँ है, सोनभद्र जनपद, आपको पता होगा यहाँ पर है सोनभद्र जनपद। क्षमता कितनी है इसकी, तो 1288 मेगावाट की यहाँ पर विद्युत उत्पादन क्षमता है इसमें। इसके अलावा सिंगरौली कोयला खान से कोयले की आपूर्ति इसमें की जाती है ना, तो सिंगरौली कोयले खान जो यहाँ पर पास में ही है, तो उससे यहाँ पर कोयले की आपूर्ति की जाती है। इसे जल की आपूर्ति रिहंद नदी से होती है, तो ये भी आपको याद रखना है कि इसमें जो जल की आपूर्ति होती है वो रिहंद नदी से होती है। देखिए थर्मल पावर प्लांट में क्या होता है, कोयले का यूज़ किया जाता है, इसके अलावा जल का यूज़ किया जाता है और इनको मिला करके एक स्टीम बनाई जाती है और स्टीम के द्वारा टरबाइन घुमाई जाती है और उससे फिर विद्युत का उत्पादन होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से थर्मल पावर प्लांट काम करते हैं। तो इसमें जो जल की आपूर्ति हो रही है वो रिहंद नदी से हो रही है और कोयले की आपूर्ति सिंगरौली के कोयला खान से हो रही है। अगला है अनपरा ए ताप विद्युत केंद्र, ये कहाँ पर है, तो ये भी सोनभद्र में लोकेटेड है। इसके अलावा इसकी क्षमता 1630 मेगावाट है, है ना, तो ये भी सोनभद्र का ही है। इसके अलावा एक और है अनपरा डी ताप विद्युत केंद्र, तो इसका जिला भी सोनभद्र पड़ता है। इसके अलावा इसकी क्षमता कितनी है, तो 1000 मेगावाट इसकी क्षमता है, है ना। तो दोनों आपको याद रखना, अनपरा ए और अनपरा डी। इसके अलावा इस परियोजना की 500 मेगावाट की प्रथम यूनिट 31 मार्च 2015 से शुरू हो गई है, है ना। तो इसकी जो एक यूनिट है वो 500 मेगावाट जिसकी क्षमता है, तो 2015 31 मार्च से स्टार्ट हो चुकी है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने यहाँ पर कवर किया, यह है ताप विद्युत केंद्र जापान के जेवीआईसी कंपनी के सहयोग से स्थापित किया गया है, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने यहाँ कवर किया है, तो आपको याद रखना है। चलिए अगला है मेजा ताप विद्युत परियोजना। तो इसका जिले की बात करूँ तो प्रयागराज की मेजा तहसील में ये सिचुएटेड है, है ना। आप यहाँ पर भी देख लीजिए मैप में लोकेशन प्रयागराज जिले में स्थित है। इसके अलावा इसकी क्षमता की बात करूँ तो 1320 मेगावाट की इसकी टोटल क्षमता है। भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार की संयुक्त परियोजना या फिर भारत सरकार का जो एनटीपीसी उपक्रम है और उत्तर प्रदेश सरकार है उसकी ये संयुक्त परियोजना है या फिर ज्वाइंट प्रोजेक्ट है। इसके अलावा अप्रैल 2019 से एक अन्य इकाई 660 मेगावाट का उत्पादन यहाँ पर शुरू हो हो चुका है। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखना है, जिला याद रखना है, इसके अलावा भारत सरकार और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है और आपको इसकी क्षमता भी याद रखना है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। अगला है घाटमपुर परियोजना, तो इसका जिला कौन सा है, कानपुर नगर जनपद के रामाबाई नगर में ये सिचुएटेड है। तो ये आप लोकेशन देख लीजिए मैप में। इसके अलावा क्षमता की बात करूँ तो 1980 मेगावाट इसकी क्षमता है। उत्तर प्रदेश सरकार और नेवेली लिग्नाइट की संयुक्त परियोजना है ये, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश सरकार और जो नेवेली लिग्नाइट है उसकी ये संयुक्त परियोजना है। कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने कवर किए। प्रदेश में एनटीपीसी द्वारा संचालित जो गैस आधारित संयंत्र है, देखिए जो यहाँ पर ताप विद्युत केंद्र है वो दो प्रकार के हैं, एक तो गैस आधारित है और एक तो कोयला आधारित है। तो जो गैस आधारित संयंत्र है वो कौन कौन से हैं? औरैया ताप विद्युत केंद्र है ना, औरैया में है। आंवला ताप विद्युत केंद्र ये बरेली में है। इसके अलावा दादरी ताप विद्युत केंद्र ये गौतम बुद्ध नगर में। तो ये आपको तीन याद रखना है, ये गैस आधारित संयंत्र है। इसके अलावा आगे हम देखते हैं निजी क्षेत्र के प्रमुख ताप विद्युत केंद्र जो है उनको हम देख लेते हैं ना। अभी हमने सार्वजनिक क्षेत्र के थे, अब हम निजी क्षेत्र के देखते हैं। तो एक है रोजा ताप विद्युत केंद्र, एक है बारा ताप विद्युत केंद्र और एक है ललितपुर ताप विद्युत केंद्र। ये सारे निजी क्षेत्र के हैं, अर्थात प्राइवेट कंपनियों के द्वारा संचालित है। तो देखिए पहले हम रोजा ताप विद्युत केंद्र की बात करते हैं। तो इसका जिला कौन सा है? शाहजहांपुर में ये स्थित है। इसके अलावा इसकी क्षमता कितनी है? तो 300 मेगावाट की चार इकाइयां यहाँ पर कार्यरत हैं। आदित्य बिरला ग्रुप द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, किंतु 2006 में इसे रिलायंस ग्रुप ने अधिग्रहित कर लिया, ठीक है। तो इसकी स्थापना तो आदित्य बिरला ग्रुप ने की थी, लेकिन बाद में 2006 में इसे रिलायंस ग्रुप ने अधिग्रहित कर लिया। तो ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है, सीधा एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। तो इसकी लोकेशन भी आपको याद रखना है, ईयर भी याद रखना है। अगला है बारह ताप विद्युत केंद्र। तो इसका जो जिला है कहाँ पर है? ये प्रयागराज जनपद में स्थित है, बारह तहसील में प्रयागराज की। क्षमता की बात करूं तो 660 मेगावाट की तीन इकाइयां यहाँ पर कार्य कर रही हैं। जे जेपी समूह के द्वारा ये संचालित है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना। देखिए प्राइवेट है इसलिए आपको समूह का नाम भी याद रखना है, इसके अलावा जिला भी याद रखना है। अगला है ललितपुर ताप विद्युत केंद्र। तो ललितपुर में ये सिचुएटेड है। इसके अलावा इसकी क्षमता 660 मेगावाट की तीन इकाइयां हैं और बजाज ग्रुप के द्वारा ये संचालित है ना। तो तीनों को आपको याद रखना है। रोजा किसके द्वारा संचालित है वर्तमान में? रिलायंस ग्रुप के द्वारा। बारह ताप विद्युत केंद्र जेपी के द्वारा संचालित है और ललितपुर ताप विद्युत केंद्र बजाज ग्रुप के द्वारा संचालित है। तीनों के आपको जिले भी याद रखने हैं और किस ग्रुप के द्वारा संचालित है ये भी आपको याद रखना है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है और आगे भी पूछा जाएगा। इसके अलावा 660 मेगावाट की प्रथम यूनिट सितंबर 2015 से यहाँ पर चालू की गई है, एक और है ना, तो ये भी आपको पॉइंट याद रखना है। अगला है उत्तर प्रदेश की प्रमुख जल विद्युत परियोजना या फिर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। तो पहली है रिहंद जल विद्युत परियोजना। तो इसका जिला आपको पता ही होगा, हमने पहले भी चर्चा की है। सोनभद्र जिले के पीपरी नामक स्थान में ये स्थित है। सोन की जो सहायक नदी है रिहंद नदी है। चलिए यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि सोन नदी पे कौन सा एक डैम स्थित है या फिर कौन सी परियोजना स्थित है। इसके अलावा सोन नदी का उद्गम कहाँ से होता है। तो ये दो आप क्वेश्चन के आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। हमने हमने प्रीवियस लेक्चर में बहुत डिटेल में चर्चा की हुई है। आगे इसकी क्षमता की बात करूँ तो 30 लाख किलोवाट इसका उत्पादन क्षमता है। 50-50 मेगावाट की छह इकाइयाँ यहाँ पर कार्यरत हैं। तो ये भी आपको याद रखना है कितनी इकाइयाँ हैं और कितने कितने मेगावाट की हैं। इस परियोजना को गोविंद बल्लभ पंत सागर परियोजना के नाम से भी जाना जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, जो कि प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे उसके नाम पर ही इसका नाम रखा गया है। उत्पादित विद्युत रेणुकूट के एल्यूमिनियम उद्योग, चुर्क के सीमेंट उद्योग, मध्य भारत के रेल मार्गों आदि का विद्युत आपूर्ति इससे की जाती है ना। तो इस जो ये परियोजना है इससे किस किस में विद्युत सप्लाई की जाती है, तो जो एल्यूमिनियम उद्योग इंस्टॉल है रेणुकूट में, इसके अलावा चुर्क में जो सीमेंट उद्योग है और भारत में जो रेल मार्ग है मध्य भारत के, वहां पर इस परियोजना से विद्युत की आपूर्ति की जाती है। एक फैक्ट मैंने यहाँ पर कवर किया है, इस परियोजना के अंतर्गत मानव निर्मित जलाशय गोविंद बल्लभ पंत सागर है, जो कि विश्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है या फिर भारत की भी सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है, है ना। तो मैंने आपको जब डैम वाले चैप्टर पढ़ाया था तो बताया था कि जो एक जो एक डैम होता है ना, तो उसके पीछे एक वाटर रिजर्वियर बन जाता है, तो वो उसे हम क्या बोलते हैं, कृत्रिम झील बोलते हैं या फिर मानव निर्मित झील बोलते हैं। तो जो रिहंद जल विद्युत परियोजना की जो पीछे के झील है या फिर वाटर रिजर्वायर है, वो भारत का सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। अगली है शारदा जल विद्युत परियोजना। तो इसका जिला कौन सा है, बनवासा पीलीभीत नामक स्थान पर शारदा नहर में ये निर्मित है, तो आपको जिला याद रखना है। इसके अलावा इसकी क्षमता इकतालीस हज़ार चार सौ किलोवाट इसकी कैपेसिटी है, है ना। आप ये जिला मैप में भी देख लीजिए, मैंने मेंशन किया हुआ है। इसके अलावा उत्पादित विद्युत की आपूर्ति पीलीभीत, बरेली, लखनऊ, सीतापुर आदि क्षेत्रों में कृषि कार्य हेतु एवं उद्योगों हेतु की जाती है। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखना है। चलिए आगे चर्चा करते हैं माता टीला जल विद्युत परियोजना। तो ललितपुर जिले में बेतवा नदी पर मध्य प्रदेश सरकार के सहयोग से निर्माण किया गया। तो डैम हमने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ललितपुर जिले में इसको बनाया गया है और बेतवा नदी पर यह है। इसकी क्षमता कितनी है, तो लगभग 30 मेगावाट का यहाँ पर उत्पादन किया जाता है। उत्पादित विद्युत मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश के निकटवर्ती जिलों में विद्युत की आपूर्ति की जाती है ना। तो मध्य प्रदेश के कुछ जिले और उत्तर प्रदेश के जो जिले हैं वहां पर इससे विद्युत की आपूर्ति की जाती है। अगला है ओबरा जल विद्युत केंद्र। तो सोनभद्र जिले के ओबरा नामक स्थान पर रिहंद नदी पर इसको बनाया गया है। क्षमता निन्यानवे मेगावाट है इसकी, ठीक है। दोनों पॉइंट आपको याद रखना है। अगला है शीतला जल विद्युत केंद्र। तो ये कहाँ पर है, झांसी जिले के मोठ नामक स्थान पर ये स्थित है, मैप में आप देख सकते हैं। इसके अलावा इसकी क्षमता कितनी है, तो 3.6 मेगावाट इसकी क्षमता है। एक पॉइंट मैंने यहाँ पर कवर किया, भारत सरकार की एम एन आई की वर्ष 2011-12 की रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश के नहरों में 460 मेगावाट की विद्युत उत्पादन क्षमता होती है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश की जो भी नहरों हैं उसमें 460 मेगावाट की उत्पादन क्षमता है, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। चलिए अगला है परीक्षा जल विद्युत परियोजना। तो ये कहाँ पर है, झांसी जिले के बेतवा नदी पर स्थित है, परीक्षा नामक स्थान पर। इसके अलावा इसकी क्षमता कितनी है, तो दो यूनिट है 110 मेगावाट की, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला है राजघाट जल विद्युत परियोजना। तो ललितपुर जिले में बेतवा नदी पर स्थित है, ये पहले हमने डिस्कस किया हुआ है डैम में, तो आपको पता ही होना चाहिए। यह मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है ना, तो इंपॉर्टेंट है, पहले भी हमने डिस्कस किया हुआ है, तो आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अगला है खारा जल विद्युत परियोजना। तो सहारनपुर जिले में यमुना नदी पर यह स्थित है, आप मैप में देख लीजिए सहारनपुर, पहले भी हमने कई बार डिस्कस किया हुआ है। क्षमता कितनी है, तो बहत्तर मेगावाट इसकी कैपेसिटी है या फिर क्षमता है। अन्य कुछ पॉइंट मैंने यहाँ कवर किए हैं। राज्य सरकार के द्वारा 2009 में लघु जल विद्युत नीति की घोषणा की गई थी? तो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सीधा सा क्वेश्चन बनेगा, लघु जल विद्युत नीति कब घोषित की गई थी? तो 2009 में घोषित की गई थी और इस नीति के अनुसार 25 मेगावाट तक की परियोजना को लघु जल विद्युत परियोजना कहा जाएगा, है ना। तो ये आपको पता ही होगा, जो लघु जल विद्युत परियोजना होती है वो 25 मेगावाट से जो कम वाली होती है वो लघु जल विद्युत परियोजना के अंतर्गत आती हैं। तो दोनों फैक्ट आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। चलिए अब हम नाभिकीय विद्युत परियोजनाओं की बात करते हैं। तो यहाँ पर कौन सा है नाभिकीय विद्युत परियोजना? नरोरा परमाणु विद्युत संयंत्र। तो ये कहाँ पर सिचुएटेड है? तो बुलंदशहर में ये सिचुएटेड है, नरोरा नामक स्थान पर, गंगा नदी के किनारे, है ना। तो ये आपको स्थान भी याद रखना है नरोरा, इसके अलावा बुलंदशहर जिला भी आपको याद रखना है। मैंने मैप में भी आपको मेंशन किया है तो आप देख सकते हैं। इसकी क्षमता कितनी है? 220 मेगावाट इसकी क्षमता है। यह संयंत्र स्वदेशी डिजाइन, उन्नत दबाव युक्त एवं भारी जल D two O deuterium oxide जिसको हम बोलते हैं पर आधारित है, है ना। तो ये स्वदेशी निर्मित, इसकी जो भी डिजाइन है वो स्वदेश निर्मित है। इसके अलावा उन्नत दबाव तकनीक पर ये काम करता है और भारी जल पर आधारित है, है ना। पहली इकाई इसकी कब इंस्टॉल हुई थी? तो जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे में, और दूसरी इकाई इसकी कब हुई थी? तो उन्नीस सौ बानवे में इसकी दूसरी इकाई ने कार्य करना स्टार्ट किया था। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। आगे है, भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना जो हुई थी सन 1948 में की गई थी। तो ये अलग से इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने कवर किया है, तो आपको याद रखना है। इसके अलावा भारत में परमाणु ऊर्जा विभाग की जो स्थापना थी वो उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। तो यहाँ से मैंने अलग से कुछ फैक्ट डाल दिए हैं, तो आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। और अन्य यदि हम चर्चा करें तो डॉक्टर होमी जहांगीर जो भाभा हैं वो भारत में परमाणु शक्ति के जनक कहे जाते हैं। तो आपको पता ही होगा, है ना, जो होमी जहांगीर बाबा थे तो इनका भारत के परमाणु कार्यक्रम में काफ़ी ज़्यादा योगदान है। इसके अलावा तारापुर जो परमाणु संयंत्र है महाराष्ट्र का, ये भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र है। तो कुछ अन्य मैंने नाभिकीय परियोजनाओं के संबंध में कुछ अलग अन्य फैक्ट कवर किए हैं, तो आपको याद रखने हैं। आगे है नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत, है ना। तो हम एक एक करके इनको डिस्कस करेंगे, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा और बायोमास ऊर्जा या फिर बायो ऊर्जा। तो सौर ऊर्जा की यदि मैं बात करूं तो प्रदेश में सौर ऊर्जा के विकास के लिए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना 1983 में की गई थी, है ना। सौर ऊर्जा के संबंध में जो ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना या फिर वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना ये कब की गई थी? तो 1983 में की गई थी। सीधा सीधा फैक्ट एग्जाम में पूछ लिया जाएगा आपसे। शोध विकास एवं प्रशिक्षण केंद्र को थोड़ा हम समझ लेते हैं। प्रदेश में नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा के लिए केंद्र सरकार के सहयोग से यूनिपेडा द्वारा घोसी मऊ, चिनहट लखनऊ और कन्नौज में इसकी स्थापना की गई है। शोध विकास और प्रशिक्षण संस्थान की हम बात कर रहे हैं ना, नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत के संबंध में, तो इनके जो शोध विकास संस्थान है इनकी स्थापना कहाँ कहाँ की गई है? तो ये आपको याद रखना है, महू जिले की एक, एक जगह है घोसी, चिनहट लखनऊ और कन्नौज में, इन स्थानों में की गई है। तो ये भी आपको याद रखना है। कुछ फैक्ट मैंने यहाँ कवर किए हैं। भारत में सौर ऊर्जा के प्रमुख उत्पादक राज्यों में क्रमशः राजस्थान, गुजरात और तमिलनाडु हैं, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा भारत सरकार के द्वारा सौर ऊर्जा से वर्ष दो तक 100 गीगावाट विद्युत उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है ना। तो 2022 अभी चल ही रहा है, तो 2022 तक कितने गीगावाट का लक्ष्य रखा गया है भारत सरकार के द्वारा? 100 गीगावाट का लक्ष्य रखा गया है। तो ये अलग से फैक्ट आपको याद रखना है। ग्रिड संयोजित और फोटोवोल्टिक पावर प्लांट क्या है? तो अनुसंधान परियोजना के तहत उन्नीस सौ बानवे में मऊ जनपद के सरायवादी गांव, अलीगढ़ जनपद के कल्याणपुर गांव, बस्ती जनपद के हरैया गांव में 100-100 मेगावाट क्षमता की ग्रिड संयोजित फोटोवोल्टिक पावर प्लांट की स्थापना की गई है ना। तो सौर ऊर्जा जिससे हम बनाते हैं तो उसकी स्थापना इन इन जगहों पर की गई है, तो आपको याद रखना है। इसके अलावा नई ऊर्जा नीति जो 2017 में आई थी उसके अनुसार राज्य सरकार द्वारा 2022 तक 10,700 मेगावाट ग्रिड संयोजित सौर पावर प्लांट की स्थापना का लक्ष्य रखा गया है ना। तो जो हम सौर ऊर्जा से विद्युत बनाते हैं तो उसका लक्ष्य रखा गया है 2022 तक कितने मेगावाट का? 10,700 मेगावाट का। सोलर सिटी कार्यक्रम क्या है? तो प्रदेश में केंद्र सरकार के सहयोग से आगरा, प्रयागराज एवं मुरादाबाद शहर को सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है ना। तो सोलर सिटी कार्यक्रम सीधे से आप, आपसे पूछ लेगा क्या है तो ठीक है। तो प्रदेश में केंद्र सरकार के सहयोग से आगरा, प्रयागराज, मुरादाबाद ये जो शहर हैं कुछ, इनको सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। केंद्र सरकार की सोलर पार्क योजना के अंतर्गत प्रदेश के जालौन, कानपुर देहात, मिर्जापुर, प्रयागराज जिलों में सोलर पार्क स्थापित किए जाएंगे। ठीक है, तो एक और है सोलर पार्क योजना केंद्र सरकार की, तो इन इन जिलों में या फिर जनपद में सोलर पार्क स्थापित किए जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने मैप में भी मेंशन किया है, आपको याद रखना है। चलिए आगे बात करते हैं पवन ऊर्जा या फिर विंड एनर्जी की। तो केंद्र सरकार की एक संस्था है एम एन आई ई की एक रिपोर्ट के अनुसार प्रदेश में 80 मीटर की ऊंचाई पर पवन ऊर्जा से 1260 मेगावाट विद्युत उत्पादन की क्षमता मौजूद है, है ना। तो देखिए एक संस्था है केंद्र सरकार की, इसने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि जो प्रदेश है वहां पर 80 मीटर की ऊंचाई पर लगभग 1260 मेगावाट की विद्युत क्षमता मौजूद है। तो ये आपको याद रखना है। प्रदेश में 80 मीटर की ऊंचाई का पहला जो विंड मॉनिटरिंग मास्ट शाहजहांपुर जनपद में स्थापित किया गया है ना। तो पहला जो इंस्टॉल किया गया था वो कहाँ किया गया था? शाहजहांपुर में स्थापित किया गया था। प्रदेश के गोरखपुर, महोबा तथा चित्रकूट जनपद में भारत सरकार के सहयोग से पवन ऊर्जा हेतु मॉनिटरिंग स्टेशन बनाए गए हैं। ठीक है, तो पवन ऊर्जा के उत्पादन हेतु गोरखपुर, महोबा और चित्रकूट में भी मॉनिटरिंग स्टेशन लगाए गए हैं। तो सारे देखिए ये जिले मैंने मैप में बताए हैं, आप देख सकते हैं। कुछ फैक्ट मैंने यहाँ पर इंपॉर्टेंट कवर किए हैं। देश में पवन ऊर्जा से तापीय एवं जल विद्युत के बाद सर्वाधिक ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है ना। तो देश में सबसे ज़्यादा किससे किया जाता है? तापीय विद्युत केंद्रों से किया जाता है, थर्मल पावर प्लांट से किया जाता है, फिर जल विद्युत से किया जाता है, उसके बाद पवन ऊर्जा से विद्युत का उत्पादन किया जाता है। पवन ऊर्जा के उत्पादन में तमिलनाडु पहले स्थान पर है, इसके बाद क्रमशः महाराष्ट्र और गुजरात आते हैं। तो ये भी इंडियन ज्योग्राफी का कुछ, इंडियन ज्योग्राफी के कुछ फैक्ट मैंने कवर किए हैं, तो आपको याद रखने हैं। आगे है बायोमास एनर्जी या फिर बायोमास ऊर्जा।
वन, कृषि उद्योग आदि के जो अवशिष्ट होते हैं उससे जो हम ऊर्जा उत्पन्न करते हैं उसे हम बायोमास ऊर्जा कहते हैं ना। देखिए जो भी हम वन हो गए, कृषि हो गई, कृषि में बहुत सारे अवशिष्ट पदार्थ निकलते हैं, उद्योगों में बहुत सारे अवशिष्ट पदार्थ निकलते हैं, तो उससे हम जो बिजली का उत्पादन करते हैं उसे हम बायोमास ऊर्जा कहते हैं। प्रदेश में कृषि अवशिष्टों पर आधारित निजी क्षेत्र में दो बायोमास इको पावर प्लांट हैं। कहाँ कहाँ पर हैं? मथुरा में है 16 मेगावाट का और कानपुर में है 15 मेगावाट का। तो दोनों इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद रखना है। प्रदेश में 2008 में गाजीपुर शहर के राइस प्रोसेसिंग प्लांट में 15 मेगावाट का combustion waste biomass power project के तहत लगाया गया। ठीक है, तो देखिए 2008 में गाजीपुर में एक राइस प्रोसेसिंग प्लांट लगाया गया था। इसमें जो विद्युत उत्पादन, जो इसमें विद्युत सप्लाई की जाती है वो कंबशन जो यहाँ पर एक बायोमास पावर प्रोजेक्ट है उसके थ्रू की जाती है, जो कि 15 मेगावाट का है, है ना। तो आपको याद रखना है। कुछ फैक्ट अन्य यहाँ पे कवर किए हैं। भारत सरकार के द्वारा 2022 तक 175 गीगावाट विद्युत उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से। इसके अलावा लखनऊ के चिड़िया चिड़ियाघर में एक राज्य स्तरीय ऊर्जा पार्क की स्थापना की गई है, है ना। तो ये सारे फैक्ट अन्य मैंने कवर किए हैं, तो आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश में ऊर्जा संसाधन के संबंध में कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं। प्रदेश में सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन केंद्र, प्रदेश में सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन केंद्र ऊपरी गंगा नहर पर निर्मित है ना। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, सीधा सा एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, सर्वाधिक जल विद्युत केंद्र कहाँ पर स्थित है, तो ऊपरी गंगा नहर पर स्थित है। प्रदेश में विद्युत ऊर्जा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत तापीय ऊर्जा से होता है ना, मतलब थर्मल पावर प्लांट से सर्वाधिक विद्युत उत्पन्न की जाती है। मैंने आपको पहले ही बताया था ये पॉइंट। प्रदेश का पहला जो तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र है वो कहाँ पर है? रिहंद बांध पर बनाया गया है। तो देखिए जो रिहंद डैम में गोविंद बल्लभ पंत सागर जो कृत्रिम झील है वहां पर एक तैरता हुआ सोलर पावर प्लांट इंस्टॉल किया गया है। ये हमने पहले भी चर्चा किया हुआ है, तो आपको याद रखना है। प्रदेश में राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम एनटीपीसी की कुल सात विद्युत उत्पादन केंद्र हैं, जिसमें से तीन गैस आधारित हैं और चार कोयला के आधारित है। तो ये मैंने पॉइंट आपको पहले डिस्कस करा है, गैस आधारित कौन कौन से हैं, है ना। अब हम यहाँ पे कोयला आधारित डिस्कस कर लेते हैं जो कि एनटीपीसी के द्वारा संचालित हैं। तो एक है फिरोज गांधी ऊंचाहार ताप विद्युत परियोजना, ये रायबरेली में है। एक है टांडा ताप विद्युत केंद्र, ये अंबेडकर नगर में है। एक है सिंगरौली ताप विद्युत केंद्र, तो ये सोनभद्र में, और एक है रिहंद ताप विद्युत केंद्र, तो ये सोनभद्र में है। ये कैसे हैं? कोयले आधारित हैं। उसके पहले गैस आधारित हमने तीन डिस्कस किए हुए हैं। गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत प्रदूषण रहित होते हैं, ठीक है। तो जो गैर परंपरागत स्रोत होते हैं वो प्रदूषण रहित होते हैं, मतलब प्रदूषण से फ्री होते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम महत्वपूर्ण एमसीक्यूज क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, ओबरा जल विद्युत केंद्र किस नदी पर बनाया गया है, है ना? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, रिहंद नदी पर यह स्थापित है ओबरा जल विद्युत केंद्र, है ना। 1971 में रूस की सहायता से इंस्टॉल किया गया था। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, नरोरा आणविक संयंत्र कहाँ पर स्थित है? तो बुलंदशहर में स्थित है। कहाँ पर? नरोरा नामक स्थान पर यह स्थित है। इसके अलावा गंगा नदी के किनारे 220 मेगावाट विद्युत का उत्पादन इससे किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पवन ऊर्जा के उत्पादन में देश में पहले स्थान पर कौन सा राज्य है? तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, तमिलनाडु राज्य, मैंने आपको बताया था। अगला क्वेश्चन है, रिलायंस समूह के द्वारा 1200 मेगावाट के ताप विद्युत संयंत्र की स्थापना कहाँ की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर बी हो जाएगा, रोजा ताप विद्युत केंद्र है ना, कहाँ पर है ये? शाहजहांपुर में है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान पर नाभिकीय ऊर्जा परियोजना स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा नरोरा बुलंदशहर है ना। ये मैंने क्वेश्चन देखिए ऑलरेडी जो आए हुए हैं है ना, वही क्वेश्चन कवर किए हैं, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन है, माता टीला जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो माता टीला जो है वो बेतवा नदी पर है और ललितपुर में इंस्टॉल है। 30 मेगावाट विद्युत का उत्पादन इससे किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी तापीय परियोजना नहीं है? है ना, तो इसका आंसर ए ही हो जाएगा, जो रिहंद है ये जल विद्युत परियोजना है। अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? तो देखिए कोयले से भी प्रदूषण होता है, परमाणु से भी होता है, पेट्रोल से भी होता है, सौर ऊर्जा से प्रदूषण नहीं होता है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश के किस नदी नहर पर सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन केंद्र हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ऊपरी गंगा नहर। ये लास्ट में मैंने आपको अलग से फैक्ट बताया था कि ऊपरी जो गंगा नहर है इस पर सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन केंद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश में विद्युत ऊर्जा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है? तो विद्युत ऊर्जा का जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण ऊर्जा स्रोत है वो कौन सा है? तापीय ऊर्जा है। देखिए प्रदेश में ही नहीं, देश में और विश्व में जो सर्वाधिक ऊर्जा का स्रोत है वो तापीय ऊर्जा ही है, और खासतौर पर थर्मल पावर प्लांट और जो कि कोयले के थ्रू हम बिजली बनाते हैं उससे सर्वाधिक विद्युत का उत्पादन होता है। साठ प्रतिशत से भी ज़्यादा जो विद्युत का उत्पादन होता है वो थर्मल पावर प्लांट या फिर कोयले के द्वारा ही होता है। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में निम्न तापीय संयंत्रों में कौन एनटीपीसी का नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऊंचाहार है, टाडा है, है ना, ओबरा इसका आंसर हो जाएगा, ओबरा नहीं है। अगला क्वेश्चन है, शीतला जल विद्युत परियोजना स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है? तो झांसी पर ये स्थित है शीतला जल विद्युत परियोजना। अगला क्वेश्चन है, राज्य में पहला तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ बनाया जा रहा है? तो रिहंद परियोजना या फिर रिहंद बाद में जो सौर ऊर्जा संयंत्र है ये बन चुका है और यहाँ पर कार्य करना इसने स्टार्ट कर दिया है। अगला है, माता टीला जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में स्थित है। सी आंसर इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ओबरा ताप विद्युत केंद्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा सोवियत संघ रूस की सहायता से इसकी स्थापना की गई है। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश का एकमात्र परमाणु ऊर्जा संयंत्र केंद्र की प्रथम इकाई चालू हुई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा, ये मैंने आपको डिस्कस कराया था उन्नीस सौ इक्यानवे में है ना, बुलंदशहर में है, नरोरा नामक स्थान में उन्नीस सौ इक्यानवे से इसकी प्रथम इकाई स्टार्ट हुई थी। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में वैकल्पिक ऊर्जा के विकास के लिए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना कब की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा वी 1983 में की गई। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित एनटीपीसी संयंत्रों में से कौन सी गैस आधारित नहीं है? तो ये मैंने आपको बताया था कौन कौन सी गैस आधारित है और कौन कौन सी कोयला आधारित है। तो इसका आंसर हो जाएगा औरैया गैस आधारित है, आंवला गैस आधारित है और दादरी भी गैस आधारित है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, टाडा, ये कोयला आधारित संयंत्र है।
अगला है, बारह ताप विद्युत केंद्र किस जिले में स्थित है? तो बारह ताप विद्युत जो केंद्र है ये प्रयागराज में स्थित है और किस समूह के द्वारा ये संचालित है? तो जेपी समूह के द्वारा ये संचालित है। अगला क्वेश्चन है, भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा 1948 में। अगला क्वेश्चन है, भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा बी 1948 में की गई। इसके अलावा ऊर्जा विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो 1954 में की गई थी। ठीक, और जो परमाणु कार्यक्रम के जनक कहे जाते हैं वो होमी जहांगीर भाभा कहे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में सौर ऊर्जा के उत्पादन में प्रथम स्थान पर कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, तमिलनाडु है। ये सारी चीजें मैंने आपको डिस्कस कराई थी। अगला क्वेश्चन है, नरोरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, गंगा नदी के किनारे स्थित है। ये पॉइंट भी मैंने आपको बताया था। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र में है, है ना। तो कौन सा है? महाराष्ट्र में है तारापुर। बी आंसर इसका सही हो जाएगा, तारापुर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र है। और लास्ट क्वेश्चन है, परीक्षा ताप विद्युत केंद्र किस जिले में है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, झांसी में स्थित है, है ना। इससे जो 640 मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जाता है। तो दोस्तों ये थे हमारे 24 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज क्वेश्चन जो कि ऑलरेडी एग्जाम में आए हुए हैं और एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। कुछ कुछ क्वेश्चन से मैंने यहाँ पर इंडियन ज्योग्राफी के भी कवर किए हैं ताकि आपका रिवीजन हो जाए। यदि दोस्तों आपको आज का लेक्चर पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक कर लीजिए, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। इसके अलावा दोस्तों यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Crazy gktrick के एप्लीकेशन से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।